एक्स डेप्यूटी गवर्णर रहे चुके दो हजार नौ से लेकर दो हजार चौना तक रहे श्री केसी चक्रबती इस वक्त हमारे साथ हैं बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए एबीपी में स्वागत है आपका सर सबसे पहले जानना चाहूंगी कि आपके क्या विचार हैं इस डी मॉनिटाइजेशन को लेकर के दी मॉनिटाइजेशन का कोई आर्थिक रैस्नल जुक्ती मुझे दिखाई नहीं देता है तिकर इसे जो है एकोनामी को फाइदा कम होगा नुक्सान अधिक होगा दी मॉनिटाइजेशन से लोगों को आम आदमी को भी नहीं पता है कि नहीं होगा अब कम होगा अब कम होगा अधिक होगा तब पता चलेगा जब हमें पता चले कि कितना काला दन है कितना जाली नोथ है उस पर जो है तब यह पता चलेगा मैं तो सोचता हूं कि इसमें जो है दो तीन लाग करोर रुपया वेल्थ जो है जाके सिस्टेम में जो है वो यूज होता है उससे गौर्णमेंट को टैक्स मिलता है वो बेनिफिट चला जाएगा लोग जो है अगर दो घंता लाइन में खड़ा होके खुश है तो हमें कोई इत्राज नहीं है वो खुश है मगर क्यों खुश है तो मैं ही सोचता है कि साइद पता नहीं चल रहा है जो आदमी टैक्स नहीं देता है उसको पकरने के लिए गवर्मेंट के पास एद्मिस्टिव मेसिनरी है हमें समझ में नहीं आता है कि नो जो है उसका दीमोनीत है इसकर कि उनको कैसे आप पकरेंगे वो तो आपका टैक्स मेसिनरी इंकम टैक्स का प्र कि लिए तेया है नहीं हूा है ऑंके घरमें जो पाइसा था वह जल गया उसमें आपका नुक्सान हुआ और जो आदमी पाइसा ज़मा किये थे उनकी कमाई की पैसा नहीं है जो आदमी ने कभी बैंक की शकल नहीं देखे थी, आज वो कम से कम बैंक जा रहे हैं, क्यूं मैं खड़े हो रहे हैं, उस पूरे प्रुसीडियर को फॉलो कर रहे हैं कोई आदमी बैंक नहीं जाना चाहता है देमोक्रिसी में आपको जबर्दस्तिकियों बैंक भेजना चाहते है उसका कोई पार्टिकुलर च्वास नहीं है वो तो इंसेंटिव दे के उसको भेजने का है आप तो गर्टन पकरकर उसको भेज रहे हैं अगर इही जो है मनसा है इ कोई भी देमोक्रितिक सिस्टेम में जबर्दस्ति किसी से कोई काम कराना नहीं चाहिए.